आज हम हैप्पी money टेक्निक करने वाले हैं। ये टेक्निक कैसे करना है सब मैं आपको बताने वाली हूँ। मैं इतने दिनों से आप लोगों को बता रही थी कि यूनिवर्स में जो भी चीज़ें हैं सारे एनर्जीज़ हैं, ठीक है। money एक एनर्जी है एंड money को एक ही बॉक्स में रहना, एक ही जगह रहना पसंद नहीं है। money एक एनर्जी है एंड उसको इनफ्लो एंड आउटफ्लो चाहिए, उसको इनफ्लो एंड आउटफ्लो पसंद है। इनफ्लो एंड आउटफ्लो का मतलब है उसको स्पेंड करना पसंद है, उसको स्पेंड होना पसंद है, उसको यहाँ से वहाँ जाना पसंद है money को, ठीक है। तो उसको अगर आप एक बॉक्स में रखेंगे तो उसको वो नहीं अच्छा लगता है money को, उसको बाहर मतलब इनफ्लो एंड आउटफ्लो होना पसंद है उसको, ठीक है। बेसिकली यही है, इनफ्लो एंड आउटफ्लो होना पसंद है। अब इनफ्लो एंड आउटफ्लो, इनफ्लो तो यानी समझ गए money आने वाला है, एंड आउटफ्लो यानी money को जाना है, उसको स्पेंड करना है, ठीक है। अब स्पेंड करना है इसका मतलब ये नहीं है कि आप ऑनलाइन शॉपिंग करो, 2, 3, 5, 10 हज़ार के शॉपिंग करो कि नहीं भैया हमें जो है पैसे को स्पेंड करना है तभी पैसे आएंगे। ऐसा नहीं है कि अगर आप स्पेंड करोगे ऑनलाइन में तो आपको पैसे मिलेगा, ये मैं उस चीज़ की बात नहीं कर रही हूँ। आपका जो स्पेंड है, आप जो कर रहे हो, ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हो या डीमार्ट चले गए या ग्रोसरीज खरीदने चले गए, महंगे शॉपिंग करने लगे, एंटरटेनमेंट के लिए मूवी वगैरह चले गए, मैं उसकी बात नहीं कर रही हूँ। स्पेंड यानी कि ब्लेसिंग्स करो, ब्लेसिंग्स दो लोगों को जिनको ज़रूरत है उस चीज़ की, उन्हें ब्लेसिंग दो, ठीक है। जितना आप ब्लेसिंग दोगे यूनिवर्स आपको रिटर्न में देंगे। भगवत गीता में भी है, जो आप दोगे वही आप रिटर्न आपको मिलेगा, है ना। ऐसे ही भगवत गीता में भी है। तो ये जो टेक्निक है हैप्पी money टेक्निक, इसमें आपको किसी को ब्लेस करना है, ब्लेसिंग्स देनी है। मैं एक्ट ऑफ काइंडनेस की बात कर रही हूँ, यानी कि आप ही खुद सोचो, जब हम किसी को बिस्किट वगैरह खिलाते हैं या किसी को कुछ देते हैं, गरीब को देते हैं जिनकी ज़रूरत होती है, वो देने के बाद आपको कैसा फील होता है? अच्छा फील होता है जब आप खुद से किसी को देते हैं। लाइक एक बिस्किट का पैकेट ले लो और जिनको ज़रूरत है उनको खिला दो, उनको दे दो, उनको भी अच्छा लगता है। और आपको जब आप वो ब्लेस करते हो उन्हें, आप जब उन्हें देते हो तभी आपको खुद को अच्छा फील होता है, है ना। तो आपको आज की जो टेक्निक है इसमें आपको किसी को ब्लेस करना है, किसी को, ये आपके ऊपर है आप कितने जनों को ब्लेस करना चाहते हैं या किसी को ब्लेस करना चाहते हैं, ये टोटली आपके ऊपर है। एंड आपको ये प्रैक्टिस के लिए सिंपली एक नोट चाहिए, छोटा सा एक नोट चाहिए जिस पे आप नोटिंग करेंगे।
एंड आपको चाहिए रुपीज़, वो आपके ऊपर है आप कितना रुपीज़ देना चाहते हैं। आप 10 रुपीज़ देना चाहते हैं, 20, 30, 40, 50, 100, जितनी आपकी कैपेसिटी है। आपको कोई फिक्स नहीं है कि आपको इतना ही देना है। आपका जितना आप दे सकते हैं उतना आपको वो नोट लेना है। सपोज़ 50 रुपीज़ का नोट लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे। अगर आप 100 कर सकते हैं, 500 कर सकते हैं तो और अच्छी बात है। जिनको ब्लेसिंग्स की ज़रूरत है उनको आप हेल्प कर पाएंगे। एंड आपने 50 रुपीज़ का नोट लिया, मैं अपना एग्जाम्पल बता रही हूँ। आपने 50 रुपीज़ का नोट लिया एंड अभी आपको एक छोटा सा पर्चा लेना है। पर्चा यानी कि छोटा सा नोट लेना है, यानी कि एक पेपर लो, कट करो, ऐसे छोटे से नोट लो या फिर बड़ा चाहिए तब बड़ा लो। उस पर आपको ब्लेसिंग्स लिखनी है। अभी जिसको भी वो नोट जाएगा वो ब्लेसिंग्स उसके साथ जाएगा। अब आप उस नोट पे कुछ भी लिख सकते हैं, you are lucky, you deserve this, simply एक सिंगल सेंटेंस लिख सकते हैं, या फिर आप थोड़ा बड़ा भी लिख सकते हैं, 2-3 लाइन का, जैसे आपको चाहिए। अब ये कंपलसरी नहीं है you deserve this, you lucky ऐसे लिख सकते हो। आप अगर किसी को ब्लेस कर रहे हो, खुद से ब्लेसिंग्स दे रहे हो, तो आपको क्या बोलना है ये आपको ज़्यादा पता होगा, लाइक राइट। तो इसीलिए जैसे आपको अच्छा लगे कि आप जब किसी को ब्लेसिंग्स दे रहे हो तब आप क्या बोलोगे वो नोट पे लिख लीजिए, ठीक है। Thank you universe या you deserve this, you are lucky, ऐसे जो भी आपको अच्छा लगे वो उस नोट पे छोटे से पर्चे पे लिखिए। एंड अब सिंपली आपको करना क्या है, वो 50 रुपीज़ का नोट या जो भी आप नोट ले रहे हैं वो नोट के ऊपर, वो रुपीज़ के ऊपर वो जो छोटा नोट आपने बनाया है वो रखना है एंड उसको रोल करना है, वो नोट को रोल करना है। अब आपने ये रोल कर दिया, अब आपको ये पब्लिक प्लेस में जाके रख देना है। पब्लिक प्लेस यानी कि अगर आप ट्रेन से ट्रैवल करते हैं, अगर आप ओला उबेर यूज़ करते हैं, अगर आप ग्रोसरी स्टोर्स जाते हैं या डीमार्ट वगैरह जाते हैं या मॉल्स जाते हैं, तो उस जगह पे जाके, कोई भी पब्लिक प्लेस में जाके उस नोट को रख देना है, ठीक है। अब वो नोट को रख देना है और वहाँ से चले जाना है। आपको देखना नहीं है कि वो नोट कौन ले रहा है, कौन वो पर्सन है, लकी पर्सन है जो वो लेने वाला है, वो आपको नहीं देखना है। वो यूनिवर्स देखेंगे कि वो कौन डिजर्व करता है, किसको ज़रूरत है वो अमाउंट की, यूनिवर्स उसे उसको पहुंचा देंगे, उस तक पहुंचा देंगे यूनिवर्स, ठीक है। आपको टोटली एनोनिमस बन के उस चीज़ को करना है एंड आपको देखना नहीं है कि वो कौन ले रहा है, वो ब्लेसिंग्स कौन ले रहा है, आपको नहीं देखना है। आपको वो नोट रख के चले जाना है वहाँ से, और जब जो जिसको भी मिलेगा वो नोट वो पढ़ लेगा कि उसको ये ब्लेसिंग्स में मिला है, ठीक है। यूनिवर्स ये जो अमाउंट आप ये कर रहे हैं वो यूनिवर्स जिसको ज़रूरत है उनको भेज देंगे। अब आपको अगर ये वियर्ड लग रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप मत कीजिए, लेकिन ये एक एक्ट ऑफ काइंडनेस है, ये ब्लेसिंग है जो मैं आपको बता रही हूँ। जितना आप ब्लेस करते हो लोगों को वो ही घूम फिर के आता है, ठीक है। अब इसमें ये आपके ऊपर है, आपको करना है नहीं करना है ये आपके ऊपर है। मैं बता रही हूँ ये करना है क्योंकि जो देते हैं हम वही रिसीव होता है, इसीलिए। और जब आप ये देते हैं, जब आप वो रखते हो, वो जो नोट आप रखते हो, ब्लेसिंग्स आप रख रहे हो कोई भी पब्लिक प्लेस पे जहाँ पर आपको रखना है, रखते टाइम आपको सिर्फ ये सोचना है, ये यूनिवर्स को बोलना है thank you universe. और आपको ऐसा सोचना है कि मैं जितना स्पेंड कर रही हूँ या जितना स्पेंड कर रहा हूँ उसका 10 टाइम्स ज़्यादा मुझे मिल रहा है। जो भी आप स्पेंड कर रहे हो उसका 10 टाइम्स ज़्यादा मुझे मिल रहा है, ठीक है। मैं तो अपने आप को ऐसा सोचती हूँ, जब भी मुझे ऐसा मौका मिलता है, मैं ब्लेस करने का मौका मिलता है, मैं यूनिवर्स को दिल से thank you बोलती हूँ कि thank you, आपने मेरा पॉकेट यूज़ किया लोगों को ब्लेस करने के लिए। सो ये टोटली आपके ऊपर है, आपको कितना अमाउंट देना है, ये प्रैक्टिस करना है कि नहीं। और अगर आप कर रहे हैं तो ये मंथ में एक बार नहीं करना है, मंथ में आप ट्राई कीजिए 4 to 5 times करने का। ये जो प्रैक्टिस मैंने आपको बताया, मंथ में 4 to 5 times करने का। जहाँ पर भी आप जाते हो पब्लिक प्लेस पे जस्ट रख दो एनोनिमसली एंड आप वहाँ से चले जाइए। यूनिवर्स ही सोचेंगे कि वो उसको किसका नीड है एंड उस तक वो पहुँच जाएगी, और इसी तरीके से आप ब्लेसिंग्स दे दोगे, ठीक है। किसको आप दे रहे हो वहाँ पर खड़े होके नहीं देखना है। और यस, आपको यही करना है। किसी की हेल्प करके देखो, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। ये जो एक्ट ऑफ काइंडनेस होता है ना, रियली बहुत अच्छा होता है। सो आप अगर किसी को भी इस तरीके से हेल्प करते हो तो आपको बहुत अच्छा फील होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा, काफ़ी ज़्यादा ब्लेस्ड फील होते हो और हैप्पी फील होते हो। इसीलिए ये टेक्निक का नाम दिया है हैप्पी money टेक्निक। सो और आप खुद भी हैप्पी होते हो और जो सामने वाला रिसीव करता है वो भी हैप्पी हो जाता है, ठीक है। मैं इसमें अपना पर्सनल एक्सपीरियंस देना चाहूँगी जो मैंने ये प्रैक्टिस किया था। इसमें मैंने मेरे बर्थडे के दिन इसे इस्तेमाल किया था। मैंने ऐसे कुछ 10 नोट्स बनाए थे, 10 नोट्स बनाए थे, 10 नहीं सॉरी not 10, 100 rupee total हुआ था। मतलब 10 rupees 20 rupees 10 rupees 20 rupees ऐसे करके मैंने बनाया था। एंड वो जो भी मेरे रास्ते से मैं जा रही थी ना, ऑफिस जा रही थी, तो वो रास्ते में जो भी चीज़ें पड़ रहा था ना, मैं वहाँ पर ही एनोनिमसली वो अमाउंट जो है वो ड्रॉप करते हुए जा रही थी। और उस पर हर एक चीज़ में, हर एक चीज़ में नोट लिखा हुआ था, you are lucky, you deserve this, और it's my birthday, I am gifting you. इस तरीके से मैंने वो नोट्स पे लिखा हुआ था। जिस तरीके से मुझे चाहिए था कि मैं लोगों को ब्लेस करूँ, तो उसी तरीके से मैंने ये टेक्निक को इस्तेमाल किया था मैंने ब्लेस करने के लिए। एंड लिटरली मुझे बहुत अच्छा फील हुआ था जब मैं ये करते हुए जा रही थी। आप किसी को कभी गिफ्ट देते हो, ब्लेसिंग्स देते हो, आपको अगर कोई ब्लेसिंग्स देता है तो आपको कितना अच्छा लगता है ना। उसी तरीके से जब मैं दे रही थी ना, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था। तो अगर आप ये प्रैक्टिस को कर रहे हैं, अगर आपको अच्छा लग रहा है ये करने के लिए तो आप प्लीज़ कीजिए। एंड ऐसा नहीं है कि मैंने तो दिया पैसा अभी मेरे पास क्यों नहीं आ रहा है, मैंने तो पैसा दिया, मैंने ब्लेस किया, मुझे क्यों नहीं आ रहा है। It takes time और ये पहली दफ़ा में नहीं होता है। आपको महीने में 2-3 बार, 4 बार, जैसे मैक्सिमम 4 बार कीजिए। एंड पैसे की कोई लिमिट नहीं है। आप 10 रुपीज़ से स्टार्ट करके 500 तक अगर आपकी रीच है तो आप वो 500 तक आप कर सकते हैं। और मंथ में आप 3-4 बार कीजिएगा, आपकी इच्छा, उससे ज़्यादा अगर आपको करना है वो आपकी इच्छा है, लेकिन महीने में 3 से 4 बार कीजिएगा इस चीज़ को, क्योंकि जो हम money जो है उसे आउटफ्लो भी चाहिए। जब आप आउटफ्लो करोगे तब वो और इनफ्लो होगी, ठीक है। तो इसीलिए आउटफ्लो भी ज़रूरत है। अभी आउटफ्लो का मतलब मैंने आपको बताया, आप अपने ऊपर स्पेंडिंग नहीं है, हम तो करते ही हैं, लेकिन लोगों को भी ब्लेस करना है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप ये प्रैक्टिस को कीजिए। एंड ठीक है, thank you so much. और आपको कोई भी डाउट रहे तो आप मुझे पूछ सकते हैं। Thank you, thank you, thank you.